मुहबबत की ऐसी हसल देख आपकी रूह भी काप जाएगी मा की ममता पिता का विश्वास भुला देता है ये इसक बड़े खाबों से होकर ऐसे हसल तक जाप पहुंचता है ये इसक ताज महल से होकर बदनुमा दाग तक सिमट कर रह गया है इसक जिस्म की भूक और विश्वास को कुचल चुका है आज का इसक इस लड़की की ऐसी हालत का जिम्मेदार है इसक इस लड़की की गलती बस इतनी है जिंदगी जीने की डोर बांध रही थी हालत उनकी ऐसी है खुद का नाम भूल चुकी है घुट कर जी रही है दर्द घुट घुट कर पी रही है देखकर उसकी ऐसी हालत आखे गुनेगार को ढूंड रही है घर की परी बेजान सी पड़ी है क्या क्या हुआ है इस लड़की के साथ खुद में जलती जा रही है गोटा के सांती नगर की रहने वाली पिरिया कुमारी का प्रेम प्रसंग टेंडर हाट में पढ़ाने वाले घंस्याम के साथ चल रहा था कुछ दिन पुर्वर घंस्याम ने पिरिया को उनके घर से उनके परिजनों को लिखित आवेदन दे कर ले गए थे फिर उन्होंने उसे नगर थाना में छोड़ दिया प्रेमी से बिछडने के बाद लड़की की हालत गंभीर हो गई और वो डिप्रेशन का सिकार हो गई उचे सदर अस्पताल लाया गया है जहां उनके स्थिती नाजुग बताई जा रही है अस्पताल में भी उसका देखरे करने वाला कोई नहीं अकेले अपने बेड़ पर कभी रोती है तो कभी छट पटाने लगती बताया जा रहा है कि पिरिया सेंट होमस स्कूल गोड़ा की सिक्छिखा थी काफी हस्मुक और खुस मिजाज थी लेकिन प्यार इसक महबत ने आजुसे क्या से क्या बना दिया इस खबर के प्रयोजक है जावेद हबीब लेडिस एंड जैन सेलों बड़े शाहरों के तरह अब आपके शाहर गोड़ा में भी जावेद हबीब लेडिस एंड जैन सेलों हर तरह के हेर कटेंग, हेर कलर, हेर स्टेटनिंग, हेर स्टाइलिंग, प्राइडल मेकप, मुंबई के ट्रेंड, हेर स्टाइलिस से उद्घाटन के अफसर पर एक महिने तक 30% तक का स्पेशल डिसकाउंट पता है, डिलाइन्स ट्रेंड्स बेस्मेंट, भागलपूर रोट, कुड़ड़ा पिछले दिनों एक लड़की का फोटो वाइरल हो रहा था और लोग कह रहे थे के मांसिक स्थिती सही नहीं है, और उसको नगर्थाना में किसी ने सुपूर्द कर रहा था, आज वो हस्पताल में आप देखने भी गए थे, क्या है पूरा मामलार क्या भी तक पता चल पाया लड़की की स्थिती यह है कि वो जिंदगी और मौत की भी जूज रही है, हो सके वो भगवान जाने दो दिन का भी महदमान हो सकती है और जिंदा भी रह सकती है, बहुत क्योंकि सहर का मामला था था, था हम उसको जांद परताल कि हम लड़की के पापा सभी मिले, तो गंस्याम महतो नाम का लड़का कुछ दिन पहले उसको उनके घर से ले गया था, लड़की भूली थी कि हम इसके साधिक है, हम इसके साथ रहे हैं, और हमको जहां तक पता है कि आज देर दो मैहां से वो सांतिनगर के किसी गली नंबर एक दो में कहीं रहती थी, और वो अके अभी तो दो दिन से सुनते हैं कि होस्पिटल में हैं, अब कैसे होस्पिटल पहुंची थाना कब गई थी, यह तो पुलीस ही बता सकती है, और हम तो अभी करेंगे लड़की के पापा से भी, वो भी लड़का पर दवाब बनाए या उसको थाना में आके खुल के बोलना च देखिए, सबसे पहले तो महिला है, तो हम हॉस्पिटल मिलने के लिए उससे हम और अध्यत सिती दोना साथ में गये थे, पता चला लोगों के द्वारा तो बड़ा बाबू से बात किये, जब वहां गये हम लोग तो उसकी जो इस्थिती देखी हमने, तो लगा कि वो आप के बीच जूझ रही है, और एक दो जिन की महमान है, अब उपर वाले का सिर्पाई हो जाए कि वो बच्या है, फिर उनके परिवार वालों का पता लगाया, और उनके पिता से भी हम लोग मिले, दान बॉसको स्कूल के जो डारेक्टर हैं, उनसे भी बात कित हुई, क्योंकि और कहा कि हम इसके साथ रहेंगे, और लड़की भी जो ली कि हम उसके साथ अब साधी करेंगे, और हम लोग अलग अपना व्यवस्ता करेंगे, वो लड़की चली गई यहां से, और अभी इधर एक सब्ता पहले वो थाने में मिली, हम लोग सब लोगों ने देखा, और आज तो हम लोग यही चाहते हैं कि उसके परिवार वाले हो या वो लड़का हो जीवन उसका बच जाए उसका जिन्दगी इस तरह से नर्क में जारा बरबाद हो रहा तो चाहे उनके पिता हो या हमसम हो या वो लड़का है सब कोई आगे आके उसकी जिन्दगी को बचाए और एक कि बच्ची का कोई कहता है मांसी की स्थिटी खराब है आज वो तीम दिन से आख नहीं खोल पा रही है तो उसकी जिन्दगी वज्जाए वस इसके लिए प्रियास कर रहे हैं लोग इसलिए नगर परिशत के अद्धेश्य पाद्धेश पहुंते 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 पहुं झाल